अस्सलामुअलैकुम। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Forceps delivery की, that is one of the type of operational vaginal delivery. सबसे पहले बात करते हैं डेफिनेशन की। तो operative vaginal delivery क्या है कि या तो वजाइनल डिलीवरी करवाने के लिए हम Forcep यूज़ करें या फिर वैक्यूम एक्सट्रैक्टर। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे Forceps delivery की, जबकि अनदर वीडियो चैनल पर अवेलेबल है for the vacuum extraction delivery. Forceps delivery की बात की जाए तो Forcep एक स्मूथ मेटालिक इंस्ट्रूमेंट होता है, उसको इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है, कर्वेचर है उसका, जो कि बेबी की हेड पर अच्छे से फिट हो जाता है और फिर हम उसके ज़रिए बेबी हेड की डिलीवरी करवा रहे होते हैं। Forceps are carefully positioned around the baby's head and joined together at the handles. ये मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी किस तरीके से ज्वाइन करते हैं। With each contraction we will gently push baby to aid in the delivery. Contractions के साथ साथ हम जो Forcep है उसे पुश करते आएंगे और हमारे पास डिलीवरी ऑफ द फीटस हो जाएगी। अब सेफ्टी क्राइटेरिया होता है फॉर द Forceps delivery, जिसमें एफ एक निमोनिक है Forcep के ही नाम से। तो Forceps में F stand for fully dilated cervix, O for obstruction should be excluded, R for ruptured membranes हुई हुई हो, कंसर्न्ड हो, कैथेटर शुड बी रिमूव्ड, अगर ब्लैडर में कोई भी कैथेटर इंसर्टेड है तो उसे रिमूव करना होगा। Engagement of the fetal head one by fifth होनी चाहिए, टू बाई फिफ्थ भी होगी तो हम Forceps delivery की तरफ नहीं कर सकते move. Then we have power, जो यूटेराइन कॉन्ट्रेक्शंस हैं वो अच्छी होनी चाहिए जो कि एड करेंगे in the delivery. And station जो होगा, जो presenting part of the fetus होगा, वो should be below the ischial spine. आज इस वीडियो में जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है that is three types of forceps. OSPE में आते हैं ये Forcep, तीनों की डिफरेंट यूजेस हैं, तीनों के अलग अलग नाम हैं, इनकी डिफ्रेंसिएशन, इनके पॉइंट्स मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करूंगी, तो वीडियो एंड तक देखिएगा। सब नाउ पार्ट्स की बात की जाए, सो दिस इज़ हैंडल, ये हमारे पास लॉक है, ये हमारे पास शैंक है, दिस इज़ टू ब्लेड्स जिसमें अंदर की तरफ सेफेलिक कर्व है और बाहर की तरफ पेल्विक कर्व होता है। अब बेसिक पार्ट्स ऑफ Forcep की जो हमने ओवरव्यू ले लिया, अब बात करते हैं इंडिविजुअल Forceps की। So we have Kielland forceps, जो कि मिड कैविटी रोटेशनल Forcep भी कहलाता है। ये हमारे पास मोस्ट कॉमन Forcep होता है जो कि यूज्ड हो रहा होता है फॉर रोटेशन, इसीलिए इसे रोटेशनल Forcep कहते हैं। रोटेशन से क्या मुराद है, जो मैंने आपको पेल्विक कर्व और सेफेलिक कर्व दिखाया, उसमें इस इंस्ट्रूमेंट में, इस Forcep में पेल्विक कर्व नहीं होता, जिसकी वजह से क्या होता है, ये easy rotation of the fetus या इजी रोटेशन कर सकता है एट एनी स्टेशंस। इसके अलावा मैल पोजीशन को करेक्ट कर सकता है because of its rotational property.
और ये breech delivery में यूज़ होता है। जब हमारे पास लोअर बॉडी पूरी डिलीवर हो जाती है breech delivery में और हेड नहीं हो पा रहा होता तो उसमें हम इसे यूज़ कर सकते हैं। और ए सिंक्लिटिकल बर्थ जो होती है जिसमें फीटल हेड जो होता है वो टिल्टेड हुआ हुआ होता है टू the side, उसमें भी ये बहुत हेल्पफुल होता है। बात करते हैं नेवली पर्नस या सिम्पसन Forcep की, तो ये mid cavity non rotational forceps होता है। इसे हम तब यूज़ करते हैं जब हमारे पास sagittal suture of the fetal skull जो होता है वो इन रिलेशन आ जाए to the anterior posterior diameter of the pelvic cavity of the mother. ये मोस्टली उन फीटस में यूज़ होता है जिनमें एक्सेसिव मोल्डिंग हुई हुई हो और उनकी जो मोल्डिंग की वजह से क्या होता है फीटल हेड इलोंगेशन हुई हुई हो, सो ये उन फीटस में यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं WRIGLEY'S FORCEP की। सो इसमें it is also known as low cavity forceps. Wrigley forceps के पास शॉर्ट ब्लेड और शॉर्ट स्टेम होती है, जिसका हमें जो एडवांटेज है वो ये है कि कॉम्प्लिकेशंस कम होती हैं लाइक यूटेराइन रप्चर्स। उसके बाद ये हमारे पास मोस्ट इम्पॉर्टेंटली यूज़ होता है सी सेक्शन में। सी सेक्शन में क्यों? क्योंकि ऐसी डिलीवरीज में यूज़ होता है जब बच्चा काफ़ी दूर हो फ्रॉम the vagina, जो हमारे पास डिलीवरी ट्रैक्ट है, बर्थ कैनाल है, उससे काफ़ी दूर होगा बच्चा, तो उस केस में हम WRIGLEY'S FORCEP को यूज़ करते हैं। So important point is it is use in C section. And क्योंकि हमारे पास बेबी नीचे नहीं आया तो इसका मतलब है इतनी अच्छी ना कॉन्ट्रेक्शंस हुई हैं, ना ही बेबी हेड मोल्डेड होगा। सो that means ये अनमोल्डेड हेड में यूज़ होता है और सी सेक्शंस में यूज़ होता है। होप सो मैंने आपको तीनों Forcep के पॉइंट्स क्लियर किए होंगे। बात करें indications of the forceps delivery की, so number one is prolonged stage of labour. Fetus में बात की जाए तो फेस प्रेजेंटेशन होगी, delivery before 34 weeks of gestation या breech delivery है तो उसमें हम ये Forcep यूज़ करते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशन, अगर हमारे पास वो जो Forceps का सेफ्टी क्राइटेरिया मैंने आपको अभी बताया है उसमें से एक भी चीज़ फुलफिल नहीं हो रही तो हम इस तरफ मूव नहीं करते, जैसे हेड इंगेज नहीं है, सर्विक्स जो है वो फुली डायलेटेड नहीं है, या मोस्ट इंपॉर्टेंटली इनएक्सपीरियंस ऑपरेटर है कि उसे Forceps को यूज़ कैसे करना है ये नहीं पता, तो हम इसकी तरफ मूव नहीं करेंगे। कॉम्प्लिकेशन मटर्नल और फीटल बता दूं। मटर्नल में हमारे पास होती है रोटेशनल Forcep की वजह से टीयर्स हो सकते हैं, laceration of the uterus, anal sphincter को ट्रॉमा हो सकता है और जेनाइटल ट्रैक्ट में लेसरेशंस हो सकती हैं। फीटल की बात की जाए, very important facial nerve palsy, skull fracture, जो स्कल का फ्रैक्चर होता है वो मोस्ट इंपॉर्टेंटली डिप्रेस्ड फ्रैक्चर होता है, intracranial haemorrhage and abrasions of cornea. So यहाँ तक हमने Forcep delivery से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लिए और ऑस्पी स्टेशन के भी जितने पॉइंट्स इंपॉर्टेंट थे वो मैंने आपको कवर करवा दिए। Thank you.